हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post पे। दोस्तों DELHI FOREST GUARD यानी वन रक्षक भर्ती परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों इसका जो एग्जाम है 12 और 13 मार्च को लगा हुआ है, ठीक है। 12 और 13 मार्च को इसका एग्जाम लगा हुआ है 2020, जो कि आपकी परीक्षा है। दोस्तों इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड है। इससे पहले हमने प्रैक्टिस सेट जो कि मैथ के हैं, मैथ के भी आपको रेगुलर मिल रहे हैं प्रैक्टिस सेट। और बात की जाए रीजनिंग, हिंदी और इंग्लिश का भी देखिए आप लोगों ने बोला तो प्रैक्टिस सेट इसका पहला भी मैंने अपलोड कर दिया, अगर वॉच नहीं किया तो देख लीजिए, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आपको परीक्षा में मिलने वाले हैं, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएँगे। दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड है, इसमें जो क्वेश्चन आपको मिलेंगे इसी प्रकार से ही प्रश्न पत्र आपका बनने वाला है, ठीक है ना, मतलब इसी प्रकार से ही आएगा, ठीक है, बनने क्या वाला है। दोस्तों हम यहाँ पर ये कहने वाले थे, आपको जरूरी जानकारी ये दे दें कि देखिए 40 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के पूछे जाने हैं, 40 आपके आएँगे रीजनिंग के, और 40 आपके जीए और जीके के आएँगे, और 40 क्वेश्चन हो जाएँगे आपके हिंदी के, और 40, अ, मैथ के हो गए, ठीक है ना। मतलब टोटल मिला के आपके 200 क्वेश्चन पूछे जाने हैं, जिसमें से मैं आपको सारी क्लासेस प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आपको सारी क्लासेस चाहिए तो नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे समय से नोटिफिकेशन, ठीक है ना। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको सारे वीडियो के नोटिफिकेशन समय से मिलते हैं, मिल जाएँगे। और दोस्तों हिंदी की जो क्लास होती है शाम को 8 बजे से होती है, इसके बाद में 9 बजे से रीजनिंग की क्लास होती है, प्रैक्टिस क्लास, 10 बजे से जीके और जीए की क्लास होती है, ये क्लासेस हो गई, ठीक है। मैथ की क्लास इससे पहले होती है जो कि 7:30 बजे होती है, ठीक है ना। और बात करें इंग्लिश के लिए प्रैक्टिस सेट आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को, काफ़ी टाइम काफ़ी लेट हो गया है, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ पर जो आपको प्रश्न पत्र मिल रहा है इस प्रकार से आपको क्वेश्चन मिलने वाले पेपर में। आ, ये बात तो मैंने पहले ही बता दी। डायरेक्शन यहाँ पर जो दिए गए हैं क्वेश्चन करने से पहले डायरेक्शन जरूर पढ़ लें। यहाँ पर दिया गया in question number 81 to eighty, uh, 81 to 82 देखेंगे, यहाँ पर फोर अल्टरनेटिव आपको ऑप्शन दिए गए हैं गिवन फॉर द इडियम और फ्रेजेस, अंडरलाइन जिसमें की गई है, ये इडियम दिया गया या फ्रेज दिया गया, वो आपको यहाँ पर समझना होगा, ठीक है। In the sentence choose the alternative which best express the meaning of the idiom और फ्रेज। दोस्तों यहाँ पर जो आपको अंडरलाइन में दिया गया 81 नंबर में to set the Thames on fire, इसका ये जो दिया गया ये आपको इडियम्स दिया गया, ठीक है ना। इसका जो मतलब होता है दोस्तों, इसको हिंदी में कह सकते हैं कि अत्यंत बहादुरी का कार्य करना। तो इसके लिए जो एक विकल्प है वो राइट है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए राइट है, डू आ हेरोइक डीड, ठीक है भाई। तो इसका जो यहाँ पर आंसर है ये भी वही प्रकट कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे 82 नंबर दिया गया, I have a feeling in my gut, ठीक है, इसको अंडरलाइन किया गया है। ये भी आपका जो, अ, अंडरलाइन किया गया है ये पार्ट ईडीएम का ही काम कर रहा है, मतलब ये ईडीएम है। और इसका जो अर्थ है अति तीव्र अनुभवी या अनुभूति होना। तो इसके लिए जो सही विकल्प होगा वो क्या हो जाएगा, पहले तो क्वेश्चन देखेंगे, I have a feeling in my gut that her husband is cheating her. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि यहाँ पर दिया गया स्ट्रॉन्ग इंस्टिंक्ट दिया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसके द्वारा भी वही अर्थ जो कि ऑप्शन ये आपको दिया गया था ईडीएम में, इस यहाँ से भी उसी का अर्थ क्या हो रहा है, प्रकट हो रहा है। मतलब अगर हम आ, इस शब्द की बात करें स्ट्रॉन्ग इंस्टिंक्ट जो दिया गया है के द्वारा भी हम व्यक्त कर सकते हैं इस अर्थ को। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, डायरेक्शन दिया गया in question number 83 to 84 out of the four alternative choose कोई वन आपको करना होगा, can be substituted for the given word sentence वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर जो सेंटेंस दिया गया इसके लिए एक जो सेंटेंस का मतलब है उसको, जैसे हम लोग हिंदी में पढ़ते नहीं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वही यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, तो यहाँ पर इन ये जो सेंटेंस दिया गया है इसके लिए एक शब्द में हम इसका अर्थ कैसे बता सकते हैं या किस कौन सा ऐसा वर्ड है जिसका मतलब भी वही है। तो यहाँ पर 83 में दोस्तों ऑप्शन नंबर राइट कौन सा होगा, उसके लिए पहले तो सेंटेंस को पढ़ेंगे। दिया गया क्लेवर आ फाइंडिंग न्यू और simple solution for complex problem, इसका मतलब यहाँ पर हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा जटिल समस्याओं के लिए सरल एवं नूतन हल खोजने की चतुराई। तो इस पूरे वाक्य का ये अर्थ हो जाएगा, तो विकल्प यहाँ पर हो जाएगा इंजीनियर्स। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका क्या राइट हो जाएगा, डी, ठीक है। इसका भी मतलब यही होता है। अगर हम बात करेंगे इनिमिकल का, तो इसका मतलब होता है द्वेषी यानी हानिकारक कह सकते हैं। और इनिक्वेटिस यहाँ पर दिया गया इनिक्वेटस, तो इसका मतलब हो जाता है पा, पापी, ऑप्शन नंबर बी में। तो ये भी आपका जो कि इसका अर्थ ये प्रकट नहीं कर रहे हैं। और इंजनस यहाँ पर दिया गया है, तो इसका मतलब होता है कि दयालु, लेकिन यहाँ पर जो प्रकट आंसर सही कर रहा है वो क्या कर रहा है भाई, ऑप्शन नंबर डी कर रहा है आपका, ठीक है, इंजीनियर्स। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, 84 नंबर है, दिया गया है अनयूजुअल अम्यूजिंग थिंग्स, मतलब हो गया कि असामान्य और मनोरंजक चीजें, ठीक है। आगे दिया गया who whose only purpose in is sorry to attract attention and which has little और नो वैल्यू मोर इंपॉर्टेंस, मतलब इसका मतलब ये हो गया कि असामान्य मनोरंजक चीज़ें और ध्यानाकर्षण के उद्देश्य में जिसका नाम मात्र का महत्व हो, इसका मतलब ये हो जाएगा सेंटेंस का। तो इसके लिए सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिसको बोलते हैं गिमिक बोलते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, गिमिक, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट चलेंगे आपका ऑप्शन यहाँ पे राइट क्या होगा, डायरेक्शन दिया गया है in question number 85 to 86 out of the four alternative choose one which best करना होगा, जिसका एक्सप्रेशन मीनिंग बिल्कुल क्या होगा, वर्ड के लिए सेम होगा, जो इसका मतलब है वही यहाँ पर भी आपको देखना होगा। तो यहाँ पर दिया गया है synopsis sorry S Y N O P S I S दिया गया है, साइनो साइनॉप्सिस दिया है, ठीक है। तो 85 में यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा समरी, क्योंकि इसका भी मतलब होता है सारांश और समरी जो है ये भी सारांश, इसका भी अर्थ होता है, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर दिया गया पैराफ्रेज जो दिया गया है, पैराफ्रेज का मतलब होता है कि पदान्वय, तो इसका मतलब पदान्वय ये रॉन्ग हो जाएगा आपका, जो कि सिमिलर होगा वो ये दोनों अर्थ हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एप्रिसिएशन का मतलब होता है दोस्तों प्रशंसा, ठीक है ना, और एक्सप्लेनेशन का मतलब होता है व्याख्या, तो यहाँ पर ये ऑप्शंस रॉन्ग हो जाएंगे क्योंकि हमें सिमिलर वर्ड यहाँ पर छांटना था, जिसको बोलते हैं सिनोनिम्स। दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा रिपुगेंस दिया गया है, तो इसके लिए इसका जो मतलब होता है वो होता है घृणा, या फिर कह सकते हैं कि असंगति विरोध, ठीक है। तो इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो डिसगस्ट हो जाएगा, ठीक है। डिसगस्ट का मतलब क्या होता है भाई, यहाँ पर भी इसका भी मतलब विरोध ही होता है, या फिर हम कह सकते हैं असहन असहनीय, ठीक है। चलो, और ब्लेम का यहाँ पर जो मतलब होता है वो होता है देश, सॉरी देश बोल रहा हूँ, दोष। ब्लेम का मतलब होता है दोष होता है, हॉरर का मतलब भय होता है, और और इंटॉलरेंस का मतलब हो जाता है असहनी असहनशीलता, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, जो कि इसका सिमिलर आंसर होगा। यहाँ पर नेक्स्ट देखेंगे एट्टी सेवन से एट्टी एट में, तो यहाँ पर क्या करना, फेवर फोर आपको दिए गए हैं और इन फोर में आपको यहाँ पर ये देखना है कि करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है, मतलब स्पेलिंग किसकी सही है, ठीक है ना। तो कोई एक ऐसी स्पेलिंग है, जैसे एट्टी सेवन नंबर की हम बात करते हैं तो यहाँ पर मिसलेनियस की सही स्पेलिंग क्या होती है, M I C E double L A N E O U S, option number C correct हो जाएगा। एट्टी एट की बात करेंगे तो यहाँ पर स्ट्रोवगेंट स्ट्रोवगेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका स्पेलिंग जो स्ट्रोव स्ट्रोवगेंट होता है तो इसकी स्पेलिंग आपकी यहाँ पर सही हो जाएगी L E X T R A V A G A N T extravagant, ठीक है। तो स्ट्रोवजेंट यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर करेंगे सी, ठीक है, ये राइट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए डायरेक्शन दिए गए हैं और यहाँ पर डायरेक्शन में आपको ये देखना है कि सेंटेंस में अंडरलाइन पार्ट जो दिया गया है वो alternative under underline parts A B C दिया गया है और इसको इम्प्रूव कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ये जो पार्ट हमको दिया गया अगर ये सेंटेंस के लिए सही है तो हम यहाँ पर नो इंप्रूवमेंट करेंगे, अगर ये रॉन्ग है तो यहाँ पर कौन सा वाला सही पार्ट होगा फिर वो हमें यहाँ पर चूज़ करना होगा। तो यहाँ पर सेवेंटी फोर दिया गया, applications were received of whom the better were selected for detailed review. तो यहाँ पर दोस्तों इसके लिए जिसमें अंडरलाइन किया गया है तो ये जो पार्ट है इसमें दिया गया है of whom the better whose sorry better were selected, तो इसके लिए आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है ना। Option number B of which the best were selected, ये राइट आंसर क्यों होगा, इसलिए राइट आंसर होगा क्योंकि यहाँ पर जो एप्लीकेशन दी गई ये एक निर्जीव चीज़ें हैं, निर्जीव वस्तुएं हैं, ठीक है ना यहाँ पर, तो इसलिए हम इसका प्रयोग करेंगे of which the best were selected तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 90 नंबर है और यहाँ पर दिया गया sleep is important who work day और नाइट मतलब जो वर्क करते हैं डे और नाइट दोनों में, ठीक है? तो who works in day and night तो इसके लिए राइट आंसर यहाँ पर 90 नंबर में आपका हो जाएगा। देखिए, रेखांकित शब्द के अगर अकॉर्डिंग बात करें तो इसका जो वाक्य का मतलब निकल रहा है कि आ, निद्रा आवश्यक है उनके लिए जो दिन में और रात में कार्य करते हैं। तो यहाँ पर उसके लिए राइट हो जाएगा फॉर those who ठीक है? तो फॉर those ही यानी ऑप्शन नंबर ए में for those who work day and night option number A जो है करेक्ट होगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है the demonstration passed off peacefully तो यहाँ पर ये दोस्तों सही है, इसमें कोई भी हमें परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं है। तो नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे नो इंप्रूवमेंट करेंगे दोस्तों यहाँ पर 91 में, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है आपको डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट दिया गया है, स्पीच दी गई है तो आपको डायरेक्ट दिया गया है और इनडायरेक्ट में चेंज करना है। चलिए इसको देख लेंगे। तो 92 में यहाँ पर देखेंगे कि which which way is which way is the post office the lady asked. तो यहाँ पे आपका जो राइट हो जाएगा, अगर हम इसको इनडायरेक्ट बनाते हैं तो इनडायरेक्ट में आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे D right, the lady asked the way to the post office, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे 93 में, 93 में आप अगर देखोगे तो आपको यहाँ पर मिल जाता है 93 में the teacher said student look at your book, ठीक है। तो इसमें अगर आप इसको करोगे इनडायरेक्ट में तो इनडायरेक्ट में यहाँ पर आपका बन जाता है the teacher told the student, the teacher told the student to, to आपका कंजंक्शन हो जाएगा to look at their books, option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आपको दिया गया अपोजिट वर्ड आपको यहाँ पर छाटना है, ठीक है ना, 94 और 95 में, ठीक है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पर देखिए एफिमिनेट दिया है, तो यहाँ पर देखिए इसका जो मतलब होता है होता है स्त्रियों जैसे हाव भाव वाला पुरुष। तो यहाँ यहाँ पर देखिए इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा मेनली, ठीक है। मेनली का भी मतलब यही होता है कि पुरुष तत्व या फिर हम कह सकते हैं कि मर्दों जैसा, ठीक है। तो बाकी का ये तो स्त्रियों के लिए प्रयोग होता है। इसका जो एंड्रोजेंस है इसका मतलब एंड्रो नहीं एंड्रोजाइनस दिया है, तो एंड्रोजाइनस का मतलब होता है कि अर्धनारी कह सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है रिप्रिमिनेटेड, तो रिप्री ये जो ऑप्शन नंबर इसके लिए राइट हो जाएगा, मतलब इसका मतलब क्या होता है, रिप्रिमिनेटेड का मतलब होता है फटकारना या डांटना, ठीक है। तो यहाँ पर इसका अपोजिट अगर करेंगे ना तो अपोजिट इसके लिए, जैसे यहाँ पर अपोजिट फाइंड किया था, इसके लिए अपोजिट ये था, ठीक है, इसके लिए अपोजिट ये था, तो यहाँ पर अपोजिट आपका हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, इसका डांटना फटकारना, और इसका मतलब होता है प्रेस मतलब प्रशंसा करना, ठीक है दोस्तों। वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, और इसका आने वाला पार्ट आगे देखने के लिए नीचे बेल आइकन और सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस कर लीजिए, नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहेगी। बाकी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा, बहुत कुछ है, पेपर वेपर सॉल्ट पेपर सब कुछ मिल जाएगा। धन्यवाद वीडियो के लिए, आपको नीचे जय हिंद जय भारत।